करके रख दिये हैं और यह लंबा सा खेट है इदर और काम हो रहा है अनुपने आया है अच्छा करने के लिए इस तरह से कबाड़ा जाता है तो अभी आप लोगों को पताई हुआ कि अभी धान का धान लगाने का सीजन आचुका है और आज हम आचुके अपने धान के खेट के पास और यह मेरा फर्ष्ट की फर्ष्ट खेट है जो कि आज कबाड़ने वाले हैं यह रहा कुलसी बट के जो कबाड़ने उसमें तो अभी मैं बठाऊं गाड़ी के उफर और वहां पी है खेट देख सकते जैसा कि और वहीं हम जाने वाले हैं आज है काम और आप लोग को ब्लोग में दिखाएंगे पूरा सीन मतलों की कैसे रोपाई जाता है रोपा तो हर जगा रोपा जाता है धान और अलग-अलग तरह से भी बहुत मतलब बहुत जगा पर दूसरा टाइप में रोपते हैं तो मेरा इलाका का कुछ सीन दिखाएंगे कि कैसा धान रोपाई जाता है तो कंटीनीव बने रहे आज यह फर्ष्ट है और अधर का लोकेशन आप लोग देख लीजे बाइग कैमरे से और अच्छा लगेगा ठीक है कि अ कि अ हो में अ ताम अ साइन आदर वाल अ सो शीच इस लेडिए के नीचे और पानी में हेलते हैं आभी खेत पर जा रहे हैं तो सब यहां काम कर रहे हैं और यही है मेरा खेत जैसा कि और मामी बोल रही है कबादना है बहुत ज्यादा है और इतना पानी में तो धान रोपने वाल है नहीं इसको कुछ कम करना पड़ेगा और इसका ज्यताई कल होगा तो इस तरह से कबाड़ा जाता है धान को इसी श्टाइल छे धूप जादा है अब देखते हैं जैसा के वी काम हुआ तैम हो गया अभी घंडा वार पानी का मुसम हो चुगा पानी आगे देख से तो अभी पानी का मुसम आगया अभी मोईल को रखते हैं अपना स्चेप्टी के साथ और देखे काम करता है तो यह है मेरा दूसरा दी और यह सोनु काम हो रहा है हान रोपने आया है यहां हर पर चाड़ने वाला है केस होनों हम तो हर पर जाड़े हुए है हर पर चाड़ने वाला है और इसको बराबर करने वाले सो फ्रेंट्स यह है आज दूसरा दे मानी तीसरा दिन होगया आज है और आज है तीन जुलाई और अभी मॉर्निंग का समय हो रहा है मॉर्निंग आने की अभी बज चुका होगा साथ ही बज चुका होगा टेम आपको बता दूं हाँ अपने खेत में और देख सकते हैं यह मेरा जो धान का जो लगा हुआ है कि बीहिन को कवार के रख दिये हैं और यह लंबा सा खेत है इदर और इसी को मतलब की धान रूपना है और यह है मेरे अंकल का अच्छा की देख सकते हैं पानी भी है और जिन जीनल मतलब उपर फखेत होता है तो उसमें साइदे पानी नहीं रहता है उसके कारण मरसीन को उच्छ किया जाता है यहां पर और मैं यहां नीचे चल रहा हूं तो हम को यहां काम थोड़ा सा बच गय करें उसके बाद आप लोग के कपाड़ ले और मॉर्निंग का समय है तो देख सकते हैं सूरच कि क्रिक है और वह बंदा भी वहां पे काम कर रहा है मसीन लगाया है चलिए मसीन नदी में लगाया गया है तो नदी का कुछ सीन दिखाते हैं और इधर का कुछ लोकेशन दिखा देख सकते हैं मसीन लगा हुआ है यहां से और इस तरफ से इधर पानी जा रहा है और यह है नदी का कुछ सीन ठीक है और आप लोको बैक केमरे से द्खाते हैं अच्छा दिखेगा और देखने में मस्त रगेगा अधिशन लगी हुई है और यह रहा कुछ नदी इस परकार काम लोग तो नदी बोलते हैं बाकी बात जो भी है कि अधिवानी पानी बाते हैं अधिवानी बाते हैं इस वी आदे रहा मेरा खेट का कुछ सेहन है और इस तरह से मैं चलता हूं आपे और इह देखेए कितना मत्टी है और इस परकार से बना हुआ है देख सकते हैं ठीक है और कि अधिवानी बाते हैं कि अधिवानी बाते हैं कि अधिवानी बाते हैं कि अधिवानी बाते हैं अब लोग देखे कि इधार से धान कैसर उपा जाता है और पूरा प्रोसेस दिखाएं आप लोग को तो वीडियो कैसे लगा आप लोग बताएगे नीचे कोमेंट में और इस वीडियो को थोड़ा से लाइक कर दीए लाइक कर दीए क्यों कि किसान लोग कितना मेहनत ज्यादा करते हैं इसलिए कम से कम पचास लाइक जिरू किजिएगा और पीछे देख सकते हर्याली और इसी हर्याली को हम अगला वीडियो में अपलो को दिखाने वाले पूरा सीन तो नेक्स वीडियो को इंतियार किजिएगा और मेरे चनल को सब्सक्राइब किए है और घंटी को नह क्यार रखिएगा जय हिन जय भारत जय माता दी झाल